मैं विनोद सहारन आप सभी विद्यार्थियों का इस Haryana Utkarsh चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। और हमारी जो ये vyakti vishesh सीरीज है बहुत अच्छे रंग ला रही है। ये हमारी आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से हमारी आगे की रणनीति तैयार कर रही है। और आज हम जिस vyakti vishesh के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं उन्हें हरियाणा के अंदर आधुनिक हरियाणा का जन्मदाता या विकास पुरुष, हरियाणा का लौह पुरुष आदि नामों से जाना जाता है। और आज हम जिस व्यक्ति के ऊपर बात कर रहे हैं उन्हें Choudhary Bansi Lal के नाम से जाना जाता है। Choudhary Bansi Lal जी का जन्म 26 अगस्त 1927 को भिवानी के गोलागढ़ गांव में हुआ था और उस समय यह गोलागढ़ गांव लोहारू रियासत में था। याद रखें, इनके उपनाम परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। इन्हें हरियाणा का विकास पुरुष, हरियाणा का लौह पुरुष, आधुनिक हरियाणा का जन्मदाता कहा जाता है। इनकी पत्नी का नाम विद्या देवी था, इनके पिता का नाम मोहर सिंह लेगा था। अब तक हमने जो इन तथ्यों के ऊपर नजर डाली है hssc के द्वारा अब तक इनसे दो प्रश्न पूछ लिए गए हैं। जैसे कि पहला प्रश्न, आधुनिक हरियाणा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? Option A Bansilal, option B Devilal, option C Bhajanlal और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो hssc के द्वारा इसका सही जवाब माना गया ऑप्शन ए Bansi Lal. दूसरा प्रश्न है, Bansi Lal का जन्म कहां हुआ? Option A Sanghi, option B Golagarh, option C Tejakhera और ऑप्शन डी डालावास। इसका सही जवाब hssc के द्वारा गोलागढ़ माना गया। यह गोलागढ़ गांव भिवानी में पड़ता है। अब Choudhary Bansi Lal जी की शिक्षा के ऊपर बात करते हैं। Choudhary Bansi Lal जी की आरंभिक शिक्षा उनके गांव में हुई थी। इनके पिता पढ़ाई करने के पक्ष में नहीं थे, इस कारण 14 वर्ष की आयु में ही इन्हें अनाज के व्यापार में लगा दिया गया, लेकिन पिता से छुप कर यह पढ़ाई को जारी रखा करते थे। वर्ष उन्नीस सौ बावन तक Bansi Lal ने प्राइवेट शिक्षा देते हुए बीए तक की पढ़ाई की और वर्ष 1956 में पंजाब विश्वविद्यालय से कानून की डिग्री ले ली। वर्ष 1972 में कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय और हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय ने उन्हें क्रमशः विधि शास्त्र एवं विज्ञान की मानद उपाधि से विभूषित किया। राजनीतिक जीवन की बात करें तो एक स्वतंत्रता सेनानी के रूप में वर्ष उन्नीस सौ तिरालीस से उन्नीस सौ चौवालीस तक लोहारू राज्य में प्रजामंडल के सचिव थे। Bansi Lal वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ अट्ठावन तक बार एसोसिएशन भिवानी के अध्यक्ष थे। Bansi Lal वर्ष उन्नीस सौ उनसठ से उन्नीस सौ बासठ तक जिला कांग्रेस कमेटी हिसार के अध्यक्ष थे और बाद में ये कांग्रेस कार्यकारिणी समिति और कांग्रेस संसदीय बोर्ड के सदस्य भी बने। वर्ष 1960 में प्रताप सिंह कैरो की सरकार में राज्यसभा के सदस्य चुने गए और राज्यसभा की सदस्यता का कार्यकाल पूरा होने पर वे हरियाणा की राजनीति में वापस आ गए। वर्ष उन्नीस सौ सतासठ से 1975 तक विधानसभा के सदस्य भी रहे। हरियाणा के मुख्यमंत्री Bansi Lal वर्ष 1968 में पहली बार हुए मध्यावधि चुनाव में इक्यासी में से 48 सीट जीतकर हरियाणा के पहली बार मुख्यमंत्री बने और भगवत दयाल शर्मा एवं राव वीरेंद्र सिंह के बाद ये हरियाणा के तीसरे मुख्यमंत्री थे। जब ये पहली बार मुख्यमंत्री बने तब इनकी उम्र मात्र 41 वर्ष थी। तो याद रखना, ये हरियाणा की सबसे छोटी उम्र में मुख्यमंत्री बनने वाले व्यक्ति हैं। Bansi Lal वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ।
उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ छियासी और उन्नीस सौ छियानवे में चार बार हरियाणा के मुख्यमंत्री बने हैं और हरियाणा के मुख्यमंत्रियों में सबसे लंबा कार्यकाल Bansi Lal जी का ही रहा है। Bansi Lal राज्य विधानसभा के लिए सात बार चुने गए हैं। वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा के गठन के बाद राज्य का अधिकांश औद्योगिक और कृषि विकास, विशेष रूप से बुनियादी ढांचे का निर्माण Bansi Lal की अगुवाई में ही हुआ है। वर्ष उन्नीस सौ पिचहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर तक भारत के रक्षा मंत्री रहे हैं। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ छियासी तक रेल मंत्री और उन्नीस सौ छियासी में इन्हें परिवहन मंत्री बना दिया गया था। जो हमने इन तथ्यों पर बात की है, इनसे भी hssc के द्वारा प्रश्न पूछे गए हैं। जैसे पहला प्रश्न, हरियाणा में सबसे लंबा कार्यकाल किस मुख्यमंत्री का रहा है? Option A Bhajanlal, option B Bansilal, option C Bhagwat Dayal Sharma और ऑप्शन डी ओम प्रकाश चौटाला। तो इसका सही जवाब माना गया ऑप्शन बी Bansi Lal. हरियाणा के सबसे युवा मुख्यमंत्री रहे हैं हुकम सिंह, bhajan lal, राव वीरेंद्र सिंह, Bansi Lal. तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही जवाब है Bansi Lal. अब Bansi Lal जी की मृत्यु की ओर बात करते हैं। Bansi Lal जी की मृत्यु 28 मार्च 2006 को दिल्ली में बीमारी के चलते हुई थी। अगर इनके परिवार की बात की जाए तो इनके दो बेटे थे। एक बेटे का नाम रणवीर सिंह जबकि दूसरे बेटे का नाम सुरेंद्र सिंह था। जो रणवीर सिंह है ये बीसीसीआई के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं। और अगर बात करें सुरेंद्र सिंह की जी, सुरेंद्र सिंह तत्कालीन 2005 में ये कृषि मंत्री थे और उस समय इनकी सहारनपुर के अंदर 2005 में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी। अगर इनके परिवार से बात करें तो परिवार से भी hssc के द्वारा प्रश्न पूछ लिए गए, जैसे कि तत्कालीन कृषि मंत्री सुरेंद्र सिंह की हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु कब हुई? ऑप्शन ए वर्ष 2003, ऑप्शन बी वर्ष 2004, ऑप्शन सी 2005 और ऑप्शन डी वर्ष 2006। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी वर्ष 2005। Chaudhary Bansi Lal जी ने खेलों को बहुत ज्यादा बढ़ावा दिया था। वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा में खेलों को प्रशिक्षण देने वाले सिर्फ 13 केंद्र थे, लेकिन Chaudhary Bansi Lal जी ने 34 केंद्र स्थापित किए। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में पटियाला और वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में दिल्ली में जब पूरे भारतीय देहाती खेलों का आयोजन करवाया गया तो हरियाणा पूरे भारत में दूसरे नंबर पर रहा था। और अगर बात करें सोनीपत के राई में स्थित मोतीलाल नेहरू स्कूल की, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर में Bansi Lal ने ही करवाई थी। अगर खेलों की बात करें तो मोतीलाल नेहरू खेल स्कूल की स्थापना कब हुई, यह प्रश्न परीक्षा में पूछ लिया गया है। तो मोतीलाल नेहरू खेल स्कूल की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर, ऑप्शन बी वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर, ऑप्शन सी वर्ष उन्नीस सौ पिचहत्तर और ऑप्शन डी वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर। Chaudhary Bansi Lal जी ने पर्यटन को भी खूब बढ़ावा दिया था, जैसे कुरुक्षेत्र झीलों पर स्नान घाट, विश्राम गृहों का निर्माण करवाया, करनाल के निकट उचाना झील बनवाई, सुल्तानपुर में पक्षी विहार तथा 110 एकड़ झील बनवाई और इनके समय हरियाणा भारत में प्रति व्यक्ति आय में दूसरे स्थान पर था। अगर Chaudhary Bansi Lal के कुछ अन्य तथ्यों पर भी नजर डाली जाए तो Bansi Lal के समय वर्ष 1970 में हरियाणा के सभी गांवों को बिजली से जोड़ दिया गया था और हरियाणा में पहली जनगणना वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में Bansi Lal के ही समय हुई थी। Bansi Lal के समय वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में हरियाणा परिवहन का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया।
Chaudhary Bansi Lal विश्वविद्यालय हरियाणा के भिवानी में स्थित है और यह एक राज्य विश्वविद्यालय इसे वर्ष 2014 में स्थापित किया गया था। Bansi Lal को भागीरथ राजा की संज्ञा दी गई क्योंकि इन्होंने हरियाणा के कोने कोने में पानी पहुंचाया था। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में इन्होंने हरियाणा विकास पार्टी की स्थापना की, जिसका वर्ष 2005 में कांग्रेस में विलय कर दिया गया। Bansi Lal ने वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ अठानवे तक हरियाणा में शराबबंदी की घोषणा की। जो ये हमने अन्य तथ्य देखे हैं इनसे भी hssc के द्वारा प्रश्न पूछ लिए गए, जैसे कि पहला प्रश्न, Bansi Lal ने हरियाणा की दूसरी भाषा का दर्जा किस भाषा को दिया था? Option A Punjabi, option B Urdu, option C Tamil और ऑप्शन डी तेलुगु। याद रखना इसका सही जवाब ऑप्शन सी है, तमिल है। दूसरा प्रश्न, Bansi Lal द्वारा किस राजनीतिक पार्टी की स्थापना की गई? Option A Haryana Vikas party, option B Vishal Haryana party, option C Haryana Janhit party, option D Haryana Lokhit party. तो इसका बिल्कुल सही जवाब है हरियाणा विकास पार्टी। तीसरा प्रश्न है, Bansi Lal के द्वारा हरियाणा में शराबबंदी लागू की गई। ऑप्शन ए उन्नीस सौ चौरानवे, ऑप्शन बी उन्नीस सौ छियानवे, ऑप्शन सी उन्नीस सौ अठानवे, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका बिल्कुल सही जवाब है उन्नीस सौ छियानवे। चौथा प्रश्न है, हरियाणा परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? Option A 1970, option B 1971, option C 1972 और ऑप्शन डी है 1973। तो इसका सही जवाब है 1972। तो आज हमने चौधरी बंसीलाल जी के जीवन के ऊपर प्रकाश डाला है और ये चौधरी देवीलाल जी, यहां हमने अब तक जो भी vyakti vishesh सीरीज में प्रसिद्ध व्यक्तियों की बात की है, ये परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। और अगले हफ्ते आपके सामने मैं एक नए vyakti vishesh के साथ हाजिर होऊंगा और लगातार आप इसी प्रकार हमारे साथ प्रेम बनाए रखें और इसी प्रकार से जुड़े रहिए। धन्यवाद।